नमश्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब यहां पे देखिए आज हम बनाने जा रहे हैं शाही पनीर की रेसिपी लेकिन आज हम बिल्कुल अलग तरीके से बिल्कुल दो से तीन चम्मच ओयल में इसको बनाकर रेली करेंगे और यह जो शाही पनीर है बहुत ही जड़ा टेस्टी चुनेगा और बिल्कुल धाबा स्टाइल होगा और आप इसे एक बार बनाओगे तो दूसरा तरीका बूल जाओगे तो चलिए से बनाना शुरू करते हैं यहां पे हमने एक पैन लिया है उसके अंदर एक कप पानी का डाल लेते हैं एक कप पानी के अंदर आप डाल देते हैं तीन मैंने तीन प्यास को काटके चीदाने वाश करके इसके अंदर डाला है यहां पे अद्रक के कुछ पीसिस डाल देते हैं तीन से चार आप हरीमिच डाल लीजी हरीमिच आप अपने टेस्ट के वाडिंग डालिएगा यहां पे बड़ी लाची और दो चोटी लाची यहां पे दो से तीन लाउंग डाल लेते हैं और अब इसे हम ढख कर पकाएंगे पांच से साथ मिनट के लिए जब तक यह अच्छी तरह सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं सारे इंग्रिजिन्ट इसको हमने अच्छी तरह सॉफ्ट करना है लो फ्लेम पे इसको पका लेते हैं चा देना है और मेसे थोड़ा सा फंड़ा करके इसको ग्रौइन अब पानी के साथ इसे ग्रईंड कर लएंगे यहाँ पह एक पैन के अंद नद तीन चमच आँल के लिए हैं यहाँ पे बेलिफ टाल देंगे तेज पत्ता जीरा ढाल देते हैं एक चमच और यहाँ पे हल्डी डालेंगे यह लाल मिर्च यह रणग के लिए दाली है यहां जहां पर पूरी बना चुके हैं मसाला बनाया है जो हमने टमाटर प्याज को के अंदर डाल कर भूना है अब यहां पर नमक डाल लेते हैं अब यह कि चमब नमक मैं अब अच्छी तरह पॉंड़ना है तांक इसका तेस्ट आये तो 5-7 मिनट इसको भूनने में लग जाएंगे इसको आपने मीडियों फ्रेम पर पकाना है जब तक मसाला पक रहा है ग्राइंडर में हम 8-10 काजू लेते हैं थोड़े सी हमने मेलन सीज लिए हैं यह हमारे पास खरबूजे के बीज हैं खरबूजे के तरबूज के कोई भी ब अच्छा हो जाएगा अगर आपके पास नहीं है तो स्केप कर सकते हैं आधा कप हमने दूद का डाल दिया है अब इस सभी समान को हमने अच्छी तरह ग्राइंड कर लेने हैं बिल्कुल अच्छी तरह पीस लेने है और जो मारा मसाला पक रहा है अब उसके इंदर इस ग्रे बनेगा जैसे कई लोग इसमें बहुत सारा ओयल डालकर मसाला बनाते हैं लेकिन हमने यहां पर दो से तीन चमच में ही इसको रडी कर लेना है अब देखिए यह मसाला पकता रहेगा इसको आपने बहुत अच्छी तरह पकाना है क्योंकि जो इसकी रिच्छनस है काजू की दो लेक्ट को इसके अन्दर अच्छी तरह आ जानी चाहिए तो यहां पे धनिया पॉर्डर डालते है एक चमच धनिया पॉरय डालने से इसका थेस्च बहुत अच्छा हो जाएगा और इसके साथ भी हम एक से दो मिलाम हिसको पका लेते हैं यहां पर मैंने एक चमच को सू पका लेना है आप इसे ढखके 2-3 मिनट तक पका लीजिए तो इसके बाद ये ग्रेवी हमारी रेडी हो जाएगी इस ग्रेवी को आप बना कर रख लिए जब भी कोई महमान आए तब आप इसको अंदर पनीर डालिए और आपका शाहिपनीर रेडी है तो यहां पे मैंने 500 ग् पनीर लिया है और इसके पीसिस कट करके हमने ग्रेवी के अंदर डाल देने हैं ग्रेवी के अंदर डालने के बाद 3-4 मिनट इसे लो फ्लेम पे पकाएंगे और ये हमारा शाहिपनीर बनकर रेडी हो जाएगा और एक यकीन मानिए इसका जो टेस्ट है बहुत जबर्दस आ अगर एक बाड़ी से घर पे मनाएंगे तो आप देखिए इसका टेक्शर कितना बढ़ी आया है लेकिन इसको थोड़ा सा और पकाते हैं हम अगर पका सकते हैं थोड़ी देर के लिए ताकि इसका जो टेस्ट है मसालों का सारा चितर है इसमें आ जाए पनीर के अंदर भी आ डालिए लेकिन जो अथेंटिक रेसिपी है इसके अंदर थोड़ी चीनी जाती ही है आप चीनी डालने के बाद मैंने इसके पका लिया है दो से तीन मिनट और तो लीजिए यह हमारा शाहिप निर बनकर बिल्कुल पारफेक्ट रिडी है इसको अच्छे तरह मिक्स कर लेते के साथ सर्व करेंगे तो आपको यह बहुत जादा पसंद आएगा मेरी फैमिली में शाहिप निर बहुत जादा पसंद करते हैं जो मैं बार बार मनाती हूं और कम महनित में यह बनकर रिडी हो जाता है तो लीजे आप देखिए इसका टेक्शर कितना बढ़ी आया है आज ह मेरे चैनल पर बहुत सारी ऐसी रेसिपी जो आपको पसंद आएंगी एक बड़ चेक कर लीजिएगा आप किस तरीके से पनीर बनाते हैं मुझे जरूर बताएगा मेरा जो यह तरीका है मुझे बहुत पसंद है क्योंकि इसमें मेहनत भी नहीं लगती है और टेस्ट इसका मुझे बर्दस आता है चलिए आपके साथ शेयर करते हैं इसकी एक बाइट मैं इसका टेक्स्चर और पनीर का लुक बता देती हूं पनीर है जो मैंने घर में ही बनाया था तो इसको भी मैं घर में ही बनाकर रेली करती हूं यहाँ पर देखे कितना सॉफ्ट डिलीशियस य हमारा शाहिप निर्बन कर तयार हो गया है और आप इसे इंजॉय कीजिए बनाइए लंच में दिनर में आप इसे बनाकर रेली कर सकते हैं यह वाचिंग दिस वीडियो यह वाइट आपके लिए हैं आप इंजॉय कीजिए थैंक्यू वाचिंग